ये कहानी है सन 1849 की, जब अमेरिका के न्यूयॉर्क मार्टिसबर्ग में रहने वाले Walter hunt नाम का एक आदमी बेहद गरीबी में जीवन यापन कर रहा था। लाख मेहनत करने के बावजूद भी वाल्टर अपने पूर्वजों द्वारा लिया गया भारी कर्ज नहीं चुका पा रहे थे, जिसके कारण वे बेहद तनाव में अपना जीवन गुजार रहे थे। वाल्टर बचपन से ही अपने पिता के साथ लोहे के व्यवसाय से जुड़े हुए थे। उनमें कुछ नया करने का उत्साह कम उम्र से ही था। वे हमेशा कुछ नया और विचित्र कार्य करने के बारे में सोचा करते थे। बहुत सोच विचार के बाद वाल्टर ने महिलाओं की ज़रूरतों को समझते हुए सबसे पहले safety pin का निर्माण किया। कहा जाता है कि वाल्टर ने मात्र 3 घंटे के अंतराल में ही safety pin का आविष्कार कर दिया था। इस पिन को वाल्टर ने सबसे पहले WR& company को बेचा। बाद में कंपनी ने उन्हें एक बड़ी संख्या में safety pin बनाने का ऑर्डर दिया। अपने इस आविष्कार से वाल्टर ने $400 कमाए और अपना पूरा कर्जा वापस कर दिया। safety pin के आविष्कार के बाद भी वाल्टर को ऐसा नहीं लगा था कि उन्होंने कुछ बड़ी खोज की है। वाल्टर ने सबसे पहले safety pin को तकरीबन 8 इंच के तांबे के तार में बनाई थी। ये पहली पिन थी जिसमें पिन को रीकने के लिए बक्कल लगा हुआ था। safety pin के आविष्कार के बाद वाल्टर ने सिलाई मशीन, ट्राम घंटी, स्पिनर और सड़क साफ करने की मशीन का भी आविष्कार किया। वैसे तो वाल्टर के अनेक आविष्कार उनके नाम पर पेटेंट हैं, लेकिन वे अपने सिलाई मशीन के आविष्कार को कतई पेटेंट नहीं कराना चाहते थे, क्योंकि उनका मानना था कि इससे मशीन की कीमत बढ़ जाएगी, जिससे गरीब लोगों को इसे खरीदने में मुश्किल होगी, जो बाद में बेरोजगारी का भी कारण बन सकती है। 62 वर्ष की उम्र में 8 जून 1859 को उनका निधन हो गया, लेकिन वे अपनी जीवन के माध्यम से पूरी दुनिया को बताने में सफल हुए कि परिस्थितियां चाहे कितनी भी बुरी हो, कुछ न कुछ करने की गुंजाइश हमेशा बनी रहती है।